हेलो गाइस, नमस्ते, मैं हूं Arvind and welcome back to YouTube news 24x7। आज की वीडियो में हमारे पास है काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग अपडेट, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के बारे में। तो क्या बॉलीवुड कम बैक कर रहा है 2023 में? इन 2022 लॉट्स ऑफ मूवीज जिन्हें बॉयकॉट करा गया था, जिससे बॉलीवुड अर्निंग में काफ़ी असर पड़ा था। एक बार फिर बॉलीवुड pathaan के साथ कम बैक कर चुका है इन टर्म ऑफ अर्निंग। इस लिस्ट में नेक्स्ट है सलमान खान की मूवी kisi ka bhai kisi ki jaan, जिसका टीजर रिलीज हो गया है एंड इन वन डे 13 मिलियन लोगों ने इसे देख लिया है। ये रिलीज होने वाली है 21 अप्रैल को। वहीं अजय देवगन मूवी भोला ने भी अपना सेकंड टीजर रिलीज कर दिया है, जिसपे दो दिन में 34 मिलियन व्यूज हो गए हैं। ये रिलीज होने वाली है थर्टीएथ मार्च को। एंड और एक बिग न्यूज आ रही है gadar 2 को लेके, जो कि रिलीज होने वाले इलेवेंथ अगस्त को इन थिएटर्स। तो क्या बॉलीवुड मूवीज कम बैक कर लेगी और सर्वाइव कर पाएगी अपने इस इंडस्ट्री को, थिएटर में लोगों को आने को मजबूर कर देगी? अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ, जो कि आ रही है UK07 rider की तरफ से। तो क्या UK07 reveal करने वाले अपनी गर्लफ्रेंड को उन्होंने एक स्टोरी पोस्ट शेयर करा एंड ये पिक भी शेयर करी। उन्होंने लिखा, फाइनली आपकी भाभी मिल गई है जो आपके बाबू भैया का जिंदगी भर साथ देगी और हमेशा ध्यान रखेगी, होटल रिवील कर दूं। जिसके बाद उन्होंने ये पिक शेयर करा एंड उस पर रिएक्ट करते हुए एक स्टोरी शेयर करी। चलिए देखिए आप क्या कहा उन्होंने।
इतने डीएम तो मुझे मेरे बर्थडे के दिन भी नहीं आए होंगे। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आधे घंटे में बाईस हजार लोग रिप्लाई करके बोल रहे हैं हाँ कर दो। कैमरे में हाथ हिला के देख लेगा, इस प्रैंक हो गया आपके साथ।
It's my life, it's now or never.
Next update आ रहा है Mrbeast की तरफ से। Mrbeast इस बार कुछ धमाकेदार अलग वीडियो लेके आ रहे हैं। ट्वीट करते हुए बताया, next week's video is nothing like our normal videos, trying a new style and pacing on the videos edit. The video comes on Saturday, dying to see what you all think. क्या आप भी एक्साइटेड हैं Mrbeast के नए वीडियो के लिए? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट अपडेट आ रही है ऋषभ पंत की तरफ से। आफ्टर ऋषभpant एक्सीडेंट उन्होंने अपने INSTAGRAM हैंडल पे एक पोस्ट शेयर करा। On this Republic Day, let us take a moment to appreciate for the freedom and democracy that we enjoy. Let us also remember the sacrifice of those who fought for it. जय हिंद। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ, जो कि आ रही है triggered insaan की तरफ से। triggered insaan ने एक ट्वीट करते हुए बताया कि वो Spotify पे अपना पॉडकास्ट स्टार्ट करने वाले हैं। उन्होंने लिखा, okay so this is something crazy, we have our own Spotify original podcast show, posted the first podcast, do check it out. जिससे रिलेटेड Spotify ने भी एक ट्वीट करा एंड लिखा, Triggered Insaan is officially here with witty, heartwarming and totally relatable stories on his brand new podcast True Story Bro, जिससे रिलेटेड एक वीडियो भी शेयर करा।
अरे क्या है?
देखो क्या लगा, मेरे को पता नहीं चलेगा कि तू Spotify पे अपना पॉडकास्ट चालू करने वाला है।
क्या?
ओह, तुझे पता चल गया?
हाँ, ये भी पता चल गया कि तू वहां अपनी लाइफ की स्टोरीज बताने वाला है, तेरी लाइफ की ट्रू स्टोरीज।
हाँ सुनाऊंगा, वो सब सुनाऊंगा जो मेरे साथ हुआ है, होता आया है, तूने किया है। और मेरे पॉडकास्ट में ना फैंस भी आएंगे, गेस्ट भी आएंगे, जो अपनी फनी डरावनी कहानियां सुनाएंगे, सारी की सारी सच्ची स्टोरीज, ट्रू स्टोरी ब्रो।
तू सारी पोल खोल देगा, तू सबका पर्दाफाश कर देगा, सारे प्लेटफॉर्म पे बोलेगा,
हाँ। हाँ। नहीं, ओनली ऑन Spotify ब्रो।
फिर तो मेरे पास एक ही रास्ता बचा है।
नहीं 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 नहीं, ये नहीं, ये नहीं करना, नहीं नहीं नहीं, ये ये नहीं करना, प्लीज प्लीज मेरी बात मान, ये नहीं करना भाई, रुक जा भाई। True story bro, my podcast only on Spotify, listen now. और इसको कोई रोक लो भाई, मम्मी को मत बता।
एंड गाइस, इस पॉडकास्ट ने बना डाला है new record on the first day, बन गया ये number one story and episode on top list of India. Triggered Insaan ने इससे रिलेटेड एक पोस्ट शेयर करते हुए ये कहा।
ओके, सो डे वन पे ही true story bro with triggered Insaan has become the number one podcast in the country. Let's go. <laughs> Ji, yup, we are at the top of the charts, top podcast in India, number one पे हम। मैंने लाइव स्ट्रीम में मजाक में बोल दिया था ऐसा कि आग लगा देंगे, तो सच में आग लगा दिया है। लेकिन अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं सुना है तो क्या करना है, यहाँ पे लिंक है, जाओ जाके सुनो वो कमाल की स्टोरी जब वो बच्चा साइकिल चला के मिलने आ गया था मुझसे पटियाला से, लाइक, और उसके चार पांच दिन दो सौ रुपए के भरोसे कैसे वो रहा एंड क्या क्या हुआ, all the behind the scenes and the conspiracy theory.
Next update आ रही है Mumbiker Nikhil की तरफ से। Mumbiker Nikhil ने pathaan मूवी से रिलेटेड एक स्टोरी पोस्ट करा एंड कहा कि वो मूवी देखने की सोच तो रहे हैं, बट उन्हें चलिए क्या कहा आप खुद ही देखिए।
हैप्पी रिपब्लिक डे एवरीवन। हमने भी बाकियों की तरह सोचा कि हम pathaan मूवी देखने जाएंगे, लेकिन for the first time after many many years ticket नहीं मिल रही है। Srk का जादू यार, कहीं I hope मिल जाए अपने को यार, मतलब मिल रही है बट नीचे नीचे की मिल रही है, अच्छी सीट चाहिए, बताता हूँ मिलती है तो।
नेक्स्ट अपडेट आ रही है Msk की तरफ से। Msk ने भी pathaan मूवी से रिलेटेड एक ट्वीट करा, pathaan के लिए जो मोहब्बत और जो नफरत है पब्लिक का, ये लड़ाई देख के तो काफी मजा आ रहा है। उस पर किसी ने उनसे पूछा तुम किसकी साइड हो, तो Msk ने रिप्लाई देते हुए लिखा मैं मेरे साइड हूँ। उन्होंने एक और ट्वीट करते हुए लिखा, पहले सोचता था कि क्यों लोग ऐसा कर रहे हैं, यहाँ तक कि अच्छे खासे पढ़े लोग भी, क्या मिलेगा इनको, अपना काम, परिवार और हेल्थ एंड ग्रोथ पे फोकस क्यों नहीं करते, ऐसी चीजों पे फोकस करते जिनसे उनका नहीं बल्कि किसी और का ही फायदा हो रहा है। इससे रिलेटेड उन्होंने और काफी सारे ट्वीट्स करे, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, एंड मिलते हैं ऐसे ही न्यूज़ अपडेट के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।